अबर करो सबको कबर करो यार अरे भाई पहले तू केमरे के आगे से तो हट जाए वीडियो ग्राफर को तुम क्यों लाए हो भला मेरा बेटा कहां है कोई जान पैचान वाले अस्पितालें भरती होना चाहते थे उन्हें भरती करने के लिए गए है कौन है वो लोग पता नहीं अंकल लेकिन मैं मदद करने में अपने ताओं की तरह बनूंगा ऐसा कहकर वो हमेशा आपकी तारिफ करता है कर दो को प्रौни से वादे, कि खर भी ख्रौन्वा यंवा में प्रौन्वा खरे पान। कि अचार अचार आप मत करां चोड़ता मुझे आप आओ बहन यह लो माच इस चला दो इसे इस चला बपर देखकर तो क्ते सामने डेख चला पहनो समय भाग यह सब्सक्तितन फिर के इस कक्र निभी से कुसे आपने को धिया फ्रशार ने बाप इतरे से तेरा क्या होगा सबको बाड़ दो हाँ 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 जी कहिए पुरशतम कहा है पंडी जी को दक्षिना देना है आपको ये तकलिफ भी नहीं देना चाहते आपके भाई वो देखिए बहुत-बहुत धनिवाज निवाटी शत आउश्य आउश्य ते चाचो तुम उपर कैसे आए पाइप चड़कर यार लाइफ में उपर आना है तो पाइप चड़ना बहुत जरूरी है अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दो तु बड़ा होने के बाद तेरे काहम आएगा इस घर में एक नालाएक काफी नहीं है क्या इन बच्चों को भी अपन जगडा करते हो बिना किसी को मारे तुम्हें नीन नहीं आती क्या तू कभी नहीं बदलेगा तो ठीक है मुझे यहां बंद कर दीचे मैं यहीं पड़ा रहूंगा आज तक तो यहीं कर रहे हो सुबह होते ही तप औरियों के साथ लड़ना जगरना लोगों का भला करना क्यो चल कि अधिए अधिए अधिगवर कि अन्यविगत ग्रें दो यहां अधिश्टे अधिशा पर दश्टे यहां है कोर्या आया है को से मज़ा करता है सरफ डालूगा तेरे आने से क्या होगा और कुई आया है क्या है और तुर मैं नहीं और कोई दूसरा आया है क्या वो देखो आ रहे हैं कि अधार में भूमने वाले आवारा नहीं चाहिए हमारे काम का कोई आया है क्या बता ए छोटु लाल कुछ ज्यादा समझ में आ रहा क्या एक पेट में दूंगा ना पीछे के दोनों टायर पंक्चर कर दूंगा चल चाहिए बुश्ट नहीं चाहिए अरे सुने दो अरे छोटू कार रेडी है क्या अरे लाया हूं यार ओके रे पार्टी आई है तुम लोग के कारण इस गैरेस का नाम बदनाम हो गया है मेरे और पार्टी की बीच बात होने वाली है तुमने इंटेफेल किया तो ठीक नहीं होगा देखो यह लखी पार करने की कोशिश मत कर अरे अरे नई रेड़ी चोटू मुझे जल्दी जाना है टाइम हो रहा है बागा Om मुझे नहीं चाहिए sentiment मैं मामता हूं Baaai कार्ड गलेबी से पहले नजन उतारे बिना गाली नहीं दे सकता मेरे पास time नहीं मुझे जल्दी जाना या नजन नहीं उतारा तो सच्छन में चाहिन मुझे आका मेरी बात मानो ठीक है शुरू कर रे जल्दी ले करा ये लो भाई के लिए मुझे जल्दी जाना था नजार उतारूंगा। कहे कर कार्द का ग्लास पर डाला तुम्मार इए ले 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 तुम्हें आकर बचाना चाहिए दाना यार तुने मुझे मना किया तरह लकीर पार्क करने को एक्जाक्ली सची दोस्ती है यार अरे उस बैसे ने बहुत पीटा अरे पपू बजा इतका भोपू सैंटा कुरूज एरपोर्ट के करीब एक बाई सेकर जमीन की नीलामी शुरू ह होने जा रही है इसकी सरकारी कीमत 50 करोड़ मेरे 55 करोड़ राश्री बिल्डर वालों की बोली 55 करोड़ वंदना बिल्डर वालों की बोली साथ करोड़ 65 करोड़ 100 करोड़ आगया अब सब सत्याना सो गया आते ही 100 करोड़ की बोली लगाई अब कुन बोली लगा सकता है वो जान बूज कर बोली बढ़ा रहा है भाईया बोली रोग दें क्या सर मेरे रोगने तक बोली लगाओ सो करोड़ एक रुपया अब कौन बोली लगा है दोनों के बीस तो जंग शुरू है 110 करोड़ 110 करोड़ 110 करोड़ एक रुपया भाई उस जमीन की कीमत 50 करोड़ से ज्यादा नहीं है बोली बहुत हो जो अब शोड़ दीजे एक सो बीस करोड़ इसके हार बहुत चल रहे हैं एक सो बीस करोड़ एक रुपया पागल जैसे बोली लगाए जा रहा है पर इसार के बिल्टर वाले को क्या हो गया है एक सो पचास करोड़ उमापती बिल्डर्स वाले की बोली एक सो पचास करोड़ एक सो पचास करोड़ एक एक सो पचास करोड़ दो एक सो पचास करोड़ एक रुपया और के बिल्डर्स वालों की बोली एक सो पचास करोड़ एक रुपया पहनी बार दूसरी बार और यह हमरी वजो से उराम की सनुवा को पचास करोड का नुक्सान होगा हमरा भाइदा ना हुआ तका हमरे दुश्मन का नुक्सान आज हमरा दिल में बहुत खुसी हुआ हालो मैं हूं मूर्ती जमी करीद लिया ना अभी CM के ऑफिसस से मैटल लीख हुआ है उसी लेनके बाद जूम पांस भी कर दिया है अब उसकी कीमत धाई हजार करोड हो गई है तो अधार सार सिंगरेचर होने के बतानी है से डिलेविरी होने के बार लड़का या लड़की वाट वह इपता तम पेट के अंदर करके बताने वाला वो मर जाएगा भाई एक जंडर हाथ से गया तो इतना गुस्सा हम्रा गुस्सा आज का नहीं है कासी राम 20 साल का है उरां किसन ने जौन अपमान किया है और वहीं तो क्या था हम्रा इस गाउं का प्रेसिडेंट होते हुए भी वाटर टेंक का कॉंटेंट मैंने अपने लिए नहीं तुझे दिलाया रोजी रोटी की खाते राय हुए लड़की का तुने नाजायस पाइदा उठाया जो इसमें आए के गल्ती कर दिया हम्रा माप कर दिजिए सरास के नसे में काम फिली का हाथ पकड़ा इसलिए झिलांक के सliamoा के बेरों पे गिर के मापी के भीक मांगी उसने माप नहीं किया गाउं के बीच सबके हाथों से चपल से मार के गाउं से निकाल दिया हमरा सरीर पे लोगल एक एक खाउ के बदलाले भाम इसलिए हम्रा सो क्रोड का नुक्सान भले ही हो जाए लेकिन उराम के सनवा का एक रुपया का भी फायदा हुआ तो हम्रा के बर्दास्त नहीं हुई तेरे जीजा को ये काम सबसे अच्छा आता है उन्होंने सुनने तो तेरा भी नमबर लग जाएगा नए बिल्डिंग को काले पकरे की बली देने वाला था दे दिया शालूर आ रहे हुमा लगता है प्यार करती है बहन किसी से इतनी इंपॉर्टन बात मुझे नहीं बताई जब मुझे नहीं बता पारी तो घरवालों को क्या बताएगी लगता है ये बात मुझे घरवालों को बतानी चाहिए ओरे मुरे प्यारी बहरा ओरे चिंटू तु कितना अच्छा भाई है अरे बड़े पापा क्यों बेटी तुम्हें पसंद है sorry for the interruption मेरी बात सुनकर कोई भी टेंशन मत लेना क्या हुआ बेटा प्यार गुलाब जैसा होता है छुने से मेला हो जाता है तोड़ने से चुपता है प्यार एक कशिश है एक ही बार पैदा होता है मरने के बाद भी जिन यह क्या कह रहा है तो सच पड़ पापा शालू एक लड़के से प्यार करती तुझे उसने बताया क्या बताने से सबको पता लगता है जो बीने बताय समझ जाता वही अस्ति भाई है सब उत देखेंगे इरो की तरह दिखता है ना कार बंगलो दौलत शौरत एश्वारम इन दोनों की शादी करके अपने घर के इज़्जत को बचाना ही चाहिए सब घूर क्यों रहे देखू नहीं क्या तेरे गले में माला पेना कर आती उतारू अरे यही तो वो लड़का जिसे हमने शालू के लिए पसंद किया है बिनाकारण तुने सब को टेंशन दे दिया बेटा कल संक्रांती के लिए गाउं जाने वाले है ना वापस आने के बाद अच्छा दिन देखकर शालू के सगाई कर देना चाहता हूं सुन लिया ना कल शाम चार बजे का ट्रेन है यहां वहां भटकना नहीं चुप-चाप घ प्रेक्टिंग कर दिया थूआ तरी जिन्देगी पर है कि इससे पहले बैल गड़ी चलाता था क्या अरे जल्दी चलना तिने क्यों चला रहा है यारे और हमीराज को लेके जागा क्या अब चुबे तेरी काली सुरत को मेक अप करते वैड़ा तब देर हो गई यह तो सब के अपने जरूरत पर मिलना चाहिए यही जरूरी है अरे देखने वालों के लिए वाटर और मेरे लिए कौटर देख यारे टिकट के तो मैं ट्रेन कर सफर कर सकता हूं लेकिन बगर लिकर के मैं सफर नहीं कर सकता हूं तू अरे ट्रेन शुट जल्दी उतर ना यह ले पैसे शरावी साला जल्दी पैसे देखेंगे चल आ रहा हूं ना सर गुदावरी एकसरस किस प्लाटफरम में है चल जल्दी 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 अरे परे सास बूल ले है अरे पैर को चुरी हो सौरी कहा ना तुमने वो टिकेट के लिए जूके दिए तू कुछ ज्यादा उम्मीद कर रहा है तुझे ऐसा लग रहा है कि तू लड़की तू देखके सब कुछ भूड गया है सौरी यार गोदावरी की ट्रेन पकड़नी थी न इसलिए टकरा आगया है हम भी गोदावरी में जा रहे हैं देखो न हमको और आपको के ट्रेन में चलना है उतरेंगी बेंग जयागा आए पाचन पर प्लाटफरम पर चलते है थांक्स अलॉट। आपने धक्का नहीं दिया होता ना तो मेरी ट्रेन मिस हो जाती। मैंने जान बुचका नहीं मारा। कोई बात नहीं यार। बड़े शहरों में छोटी गलतिया होती है। अरे अपनी सीट पे हाती बैठ गया है। अरे मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ एक मिनटी मिट। अरे उठिये भाई साब उठिये। आप कमाल समझा है। दो बिनिट लेट है तो सरी जाए रेली। नहीं नहीं भाया मारो सीट है रिजरोसन कर हुए। देख यार। अरे यार। पॉम्बे जाना है और गुदावरी में बैठ गया। बॉर्डी को गुदावन जैसा बना लिया है। और दिमाग से बिल्कुल खा लिये। लेट होने पर भी हमने से ट्रेन पकड़ा है। उपर देखते हैं बैठ गया है। मेरा क्या प्रब्लम है ये लोग उट रहा है ना। चुलोड़ो खुलो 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 खुलो। एई टीसी आने से पहले उत्र जानन नहीं तो फाइन बनना पड़ागा। पता ने कहां कहां से आ जाते हैं बेवकुब गवार लोग चल हट बिमाग का दही बना दिया। ये क्या है? गदाभॉरी टिकट लेकर मुμबईयेशक में जाते हो अरे? लगता है चीटी नीनी की गलत थर्ण पगड़ी गलती मेरी नहीं आती है हा? ये क्या कहह रहे है सर ये मुंबई कीठ रेन है सब्सक्राइब देखिए ने सर ये गोदाबोरी है ये किसी ने हमें कहा था सर काऊ ना है ओटीची 998 ये ओटीची है देखिए 1000 रिपेट उसने बताया नोकली चले जाने से पागा लो गिया है जो भी ट्रेंड मिलता है बैठ जाता है मैंने पहले ही बताया था गोदाबी की ट्रेंड तीसरे प्लाटफॉर्म पर आने वाली इन्होंने मुझे धंका की इस ट्रेंड पर बिठा दिया आहा तू तो बहुत खुब्सूरत है जैसे मैं तो ये भगाने वाला था तुम लग बाद में जगडा करना पहले फाइन भरो है नही भरोंगी नहीं भरोगी तो चमिन года जेल है जीह में तो कभी जेल हenne हम तो हमेशा मही रहते हैं कपी कभी बहा आजाते हैं फाइन वह पाई किटना हो यहां 2400 तेनल रुपया है अंसर तोatoreजाएंगे 2000 लिजे ना लिखा है मैंने अक्स इरन नहींच पर उतरने के मुझे टश्टो करने हैं ते मोटे को एक फटके में गिरा दूँगा अरे बच गया है नहीं तो तुम लोगों को जान समाई डलता उसको बाद मैं देख लेंगे स्टीशन में सब को छोड़के तुम से टक्राना मेरी गले थी अरे मुझसे टक्रा इसलिए रॉंग ट्रेंट पकड़ा दूने कहीं दूसर से टक्राती ना तो तेरा बहन बच जाता मुझे कब क्या करना चाहिए मुझे पता है तु पुरसली की बहन है क्या दिखा दू क्या अरे बाप रे बाप इसे कराडे दिखाने की ज़रुद नहीं है अरे मैं थोड़ टाइमिंग पता करके आता हूं तब तक तुम लोग यही रहो थोड़ा डिस्टेंस मिंटेन करना इसने मुझे समझ करना मुझे भी आता है तुम्हारी सांसों से मुझे अलर्जी होती है तोड़ी ते सांस रोक लो चली जाएगी क्या चली जाएगी जान चुटकारा मिलेगा मुझे मुझे कहा तुससे कह रही हूं तेरे जैसा फालतू लड़का सामने खड़ा है तुम बात करू रहे पागल हूं क्या अच्छा तुझे तो चड़ गई है क्या चड़ गया बताना इससे पहले तुने मुझे क्या कहा था मुझे मुंबै लेग कर जाएगा बर जालेगा आखिर तुझे मेरा नाम पता है क्या भानु मती प्रमतुरम खान तेरा साल के ओमर में तो की पयान वेजा जाला ऐसे ऐसे ही देखा करते थे काउवाले अधका खेल खत्म कर दिया तेरा ही खत्म कर दूंगी यार तेरी वीच हाज के ना पाय खरी दूंगे अग्टक शहर की लड़की समझा था। शराबपिते ह恩ते सामने की आ और आधी का मितों अन चरृम से तेरे भैंब पताती हूं। एक कम सी लड़की पानी माँगे ते नहीं राय कमिना। दस तरीखी पानी तो माँगा। इससी इसका तेल थोड़ी मांगा है जो तेल से इनकार करदा है। गाउब वालो, टेशन वालो, और जो इधानेय हां। रुको रुको रुपूआ येलो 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 निषा आज़ो निषा आज़ो येलो पुरी बोतल भीलो भानु मतिया मेरा नाम रॉप। एक पैक मिल जाए तो मूड बन जाए आरे इस ट्रेंस ऐसे मेंटेन करते हैं क्या अरे मुझे के पार्ज मेंट भी निवा तुने से पटा भी लिए बता तो तू नीचे गर जाए नहीं गरूँगा अब बता तेरा शराब पी लिए इसने अरे वापरे बाफ यह भी पी पता ह होता तो मैं हाफ लेकिया तकोई बात नहीं यार्च की लगी थी पानी समझ के पी लिया इसने ट्रें कवाए गाई यहां ट्रेंग नहीं मिले कि अधार है यहां से 2 km जाने के पाद बस मिलेगी सपार्सल का क्या करूया कूली की तरह मैं लिगे लेकर आता हूं गदे की तरह तुम इसे लेकर आओ तो टिकेट टिकेट अरे सुन वो टिकेट वोला रहा है अपने तेरे उटेवे पैसा लाँका क्या तेरी इंसल्ट जा कि इसलिम ने लाया पूरे पैसे तो टिसी को दे दिये यार हाथ उसके बैग में टटोल ला अरे पहले टटोल लिया इसमें कुछ नहीं है रबर बेंट माथे की बिंदी और तेल के लबा और कुछ भी नहीं है हाँ अरे किसने कहा लेडिस बहुत हुश्यार हो गई है उनका ड्रेसिंग इस्टाइल बदल गया है लेकिन पैसे रखने की जगह नहीं बदली जरा देखतो कैसे निकालू यार हाथ की सफाई अबे गोच्यू इसमें ही मेरी सुरुत है क्या चल निकाल निकालू मेरा तो कोई टेंशन ही यार मैं तो अपने कपड़े फाड़ कर भीग मांगते हुए राजकोट चला जाओंगा मसे से और तुम इसे अपने कंड़ेप उठागे लाना हे राम हे राम करते है अरे टेंशन मत दे मैं ट्राइक करता हूँ आहां मुश्किल है यार मुश्किल क्या है हाँ डालना या निकालना अब् tradis टिकेट टिकेट तीन राजकोट अच्छा डिकेट टिकेट ऐखा और कुछ निकाल रहा हो है है वापसफ रख रहा हूँ आपय मत रहा बाइया रास्ते वाइन शपमिलित आधा ले हैं तेरिट तेरा पैसेहों तो दूसरे मेरे लिएधा यू कर दो टिक्ट लेजिए टिकेट लिए एक का दस रुपया तीन का तेस रुपया आपका टिकेट साप तिकेट ले लो, पैसे तुम को देने पढ़ें से गल्लत ही तुम दोनों की निकाल дог почти राज निए जानता हूं उसमें 700 पैसा रुपयहा निकाल शाथются कैसे थे सोसनी लेने के बाद परायमाल है यह सोचकर वहां रख दिया क्या बिल्कुल सही कहा जब चाहे निकाल लो मैं कोई एट्या मशीन हूं क्या आगे बिटी मैं तो आ गई तुम वहां पर पैसे रखना छोड़ दो मा किस लिए यहां से कौन चुरा लेगा मेरी मा और दादी भी यहीं पर रखती थी तो मैं नहीं पता मेरे साथ क्या हुआ क्या हुआ कुछ भी नहीं मा बानू इतनी दिर कैसे हो गई ट्रेन लेट थी बा अधा कितनी दी चलेगी तेरी पढ़ाई और तीन महीने अंदर जाकर आराम करो बाद में बात करते हैं पढ़ाई पूरी होते ही शादी करनी है जवान लड़की है ना पता करो कोई है इसके दिल में उसे से शादी करवाऊगी नहीं निकाल दूँगा तुनो उसे पढ़ा आरे वल्त हराऊ किसी ऐरे गहरे से शादी करने क्लिनाए अमेरिका में शादी करूंगा कि अधाले मैं अमुझे निक्कटे उतर डो बेटो बेटर के चाओ लिए मुझे नीचे उतरार औरमघ्टर्णीच मुझे मुझे आरे जिए बच्पन मत गहते थी आ अब करेगी क्या? इशोरो मेरा क्या हो थे तुम इस उमार में कर भी किया सकते हो? अरे ये क्या? तेरा पती तो बड़ा पहल बन था ना? वो तो पहले की बात है. लाथी घुमा थे तो पूरे गांग को ऊड़ा देते थे. अब तो लाथी भी निई उठती है. यह आईटम कौन है मैं सिनू इसका दोश्त हूं आउंटी बहुत जलवा है रहे लगता है मेरी इज़त बढ़ गई है यार मैं इतने प्यारा लग रहा हूं क्या मेरा काला बैसा बिलकुल तीरे देसा है इज़त की वाट लग गई यार कौन है यह प्यार की अपसार इस गाउ जाओ बड़े पापा एक अच्छी मैचिंग ड्रेस सिलेक्ट करेंगे तो मैं आभी तेयार हो का जाओं क्यों रहे मिरे भाईया तुझे फैशन डिजाइनर दिखाई दे रहे हैं असल में फैशन की शुरूआ थुई बड़े पापस वो जवानी में जो भी ड्रेस पैंते लड़किया उनके आगे पीचे घुमा कर दी थी हम भी उनी के रास्ते पर जा रहे हैं रहने दे ऐसे काब में तेरा बहुत दिबाग चलता है आप मुझसे जलते हैं ठीक है यार गुड़ नीज तो बता दिया ना अब फोन रखतो किसका फोन था परसों जिस जमीन की निला लामे हुई थी ना उसकी कीमत धाई हजार करोड नहीं चार हजार करोड नहीं चोटो को फोन लगाओ चोटू हाँ बोलो भाईया उर्राम की सनवा का 20 साल से हम कुछ नहीं कर सका परिवार समेथ हमनी के गाव आया है अकरा अपना खुच के गाव में उसका जत उतार दो वो बेजती के साथ अपने हाथ पेर भी तुडवाएगा यह खुश खबर मैं आपको बहुत जल सुनाओंगा भाई हो तो आईसा यह तो कली पता चलेगा नमस्का मैं साल की बारा महिने यही रहता हूं कोई मुझे नमस्ते नहीं करता आप साल में तीन दिन यहां रहते हैं नमस्ते करके लोग आपके पैरों पर गिर रहे हैं मेरे भाईया के बहुत इज़त करते हैं का वाले अब आप कि ए रामकिशन कि यूँ रहे बड़ों को इज़त से बुलाना भूल गया है क्या वाउ चर्बी चड़ गई है क्या चर्बी चड़ी है यह नहीं मैदान में उत्रों के तो पता चलेगा एए ऐसे क्या देख रहा है सुना है जवानी में बहुत लाठी चलाया करता था आजा देख लेते हैं तो क्या देखेगा चाले प्र क्या रहे उसे कहा तो तुझे मिड़ी लग रही है अबे तम है तो हम मेंसे एक को मार के दिखा सिर्फ एक को अगर तुम जीते तो मैं यह गाउं छोड़कर चला जाऊंगा और अगर मैं जीता तो गाउं से निकाले हुए मेरे भाई को बेंट बाचे के साथ पिर से इस गाउं में ले आऊंगा समझे क्या सोच रहे सोच क्यार रहो जीजा जी हाथ पैठ तोरकर इससे भी अपने काउस से बगा दो हम गाउं में त्योहार मनाने के लिए आया है जगड़ा करने के लिए नहीं चलो चिंटो क्या रे ना मर्दों की तरह जा रहा है संक्रांत के त्योहार पर आये हो बीना लेड़ी चली जाओगे मा का दूद नहीं पिया है क्या बड़े पापा बहुत जादा बोल रहा है नहीं बेटा वह तुझे भड़का रहा है सिर्फ मुछे रखने से फाइदा नहीं है मर्दान क श॥ा जी भी होनी चाहिए हाँ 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 फ्रमार गाएवय फ्रस्थ्याना आवाहरा पूजान्च धर अभाए जो दोक्राव पूजास्ति कि स्रीराम राम राम रामेदी देले बनाव है अलए पर अपर हैओ अंग्या अ एक को मानने को कहा था ना हार एक को चुन-चुन के मारूंगा आजा हुँगे थैज सो Κुन! थोड़ी दिर पहले क्या कहा था मैदन छोड़कर तू कहा जा रहा है है चल मर्दानगी दिखा अरे दिखा मर्दानगी अगर वो लाठी मेरे हाथ में आ गई तो वो डालूंगा कि अरे मारना है कि मत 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 मुझे है कि अब नहीं है चिंटू रुक यह क्या कर रहा है इसने क्या बोला पता है आपको मैं पागल कुट्टे के मूह नहीं लगता मैं आप जैसा नहीं हूं भगा भगा कर मारूंगा कुट्टे को इसके सिवा तुम्हें आता क्या है अपने खाद्णान का नाम बदनाम करना ची तेरा बापू ऐसा ही है उनकी बाते दिल पे मतली लिखारामी कुट्टे को मारके तुने गाउं का भलाई किया ठीक है जाना दे तरी नजल लग जाएगी नजल लेगी तो उताहलोंगी लेकिन तुम उससे शादी करेगा शादी तेरा बॉइफरेंट ऐसा होने नहीं देग एक काम कर इस जिले के सबसे खुबसर लड़की को लेका मैं उससे शादी करूंगा है हरे ठुक्यू शर्मा नहीं है हलो भाईया कुछ पुर्शितम के बेटे ने मेरी बैंड बजा दी है भाईया क्या कहा था तुने उन्हें बैजज़त करके सब के सामने गाव से निकल देने वाला था था तु बैज़िती तो आपकी होने वाली है पहले खड़े खुदना बंद कीजिए किसलिए वहां राम देखेंगे भाई तो आप भी पागल हो जाएंगे वहां देखिए खुद का घर बनाने के लिए मेरे पिता जी ने भी बहुत मेहनत मशक्कत की लेकिन उनकी कोशिश को हम पूरा कर पाए उससे पहले ही पिता जी हम सब को छोड़कर इस दुनिया से चले गए मेरे पिता जी की तरह बहुत से लोग खुद का घर बनाने के सपने देखते रहते हैं इसलिए अपने फाइदे के बारे में ना सोचते हुए आप सब को खुद का घर बना कर देने से मेरे पिता जी की आत्मा को शंती मिलेगी बहुत जल्द इस वेंचर को मैं पूरा करूँगा ये प्रजक्ट अगर पूरा हुआ तो लोग इसे भगवान मानने लगेगा तो भाई क्या राक्षस है उक्रा ड्रिम प्रजक्ट के डेध प्रजक्ट बना देवा नमस्तियों मपती जी बैठिये फोन करते तो मैं ही आ जाता अब तेरी लेवल बढ़ गई है ना आप ही क्योजासित इस लेवल पर हूँ आपके लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ कुछ भी करते हो या ना करते हो तो हरी मर जी आरके बिल्डर्स का बन राज जन निवास का एप्रूवल कैंसिल होना चाहिए सर आपके पेपर करेक्ट ना भी हो तब भी मैं एप्रूब कर दूँगा लेकिन आरके बिल्डर्स वालों के पेपर्स पक्य हैं सर अगर उन्हें कैंसिल किया तो मेरी नौकरी चली जाएगी सर मतलब दिन रात हम तुमारी चेप भारेंगे मगर तुम हमारा काम नहीं करोगे एक बार फाइल आगे बढ़ने के बाद कैंसिल करना मुश्किल होता है नहीं होगा मिनिस्टर के फोन लेगा पे सर नमस्ते सर भाई मिनिस्टर लाइन पर है उमा पती बोला हूं और के बिल्डर्स वाले जन निवास बना रहे हैं उससे रोकना होगा कहां बताओ हम भाई आते हैं अरे तुम कहां आओगे मैं तो बंकॉप में लेटा हूं भाई अपने तेश में आने के बाद मिलना अरे चन निवास की तुम्हें हीट ते हीट बजा दूंगा क्या समझ रहे हो मुझे आने तो दो जल्दी से आज जाओ जल्दी से अच्छे संब कर रहे हैं ऐसा काम करके सेरि फ्लैट हो जाएए क्यों वाई मेरे का सर्विस हो गई हो गया सर नजर उतार कर ले नजर उतार हो गये जी हैं सर ये मेरा सेंटिमेंट है रहे बहुत पसंद हैं इस कार से मुझे ठील कर रहा हैं बेटा बुढ़े माबाप बाप बच्चे ही तो उठाते हैं वह बढ़ क्या हुआ जानते हो एक बता है कैसे दिया उस्योर को नहीं खून को खून का बदला खून टाइटल सूपर असर ए नार्य लेका जाने तो भाई उसकार से उनके सेंटिमेंट जुड़ी होई है एक बार फ्लैश भागा क्याद कर लो न है मुझे इतना का मद समझने पपू इसलिए स्पेसल स्कॉटप किया हूं व है कि इस तील मत किजिए सर सिरी फैड़ाइट दो फूटा है अरे यह हैडलाइट महीं है मेरे बेटे की आग है वो मेरे बेटे को तुमने काना बना दिया कार कर राइड फोड़ा ते मेरा लेर क्यों फोड़ा बापरे बबंगत बूच ऊंग तो दूसरी भी फोड़ डाले तूम यहां कर रहा है आंकल ने मुझे बुलाया है कौन सा अंकल ने तुम्हारे पापा मेरे अंकल है और वो मेरे पापा के बचने के दोस्त है मेरा होस्टेल छुड़वा कर यहां रहने के लिए कहा है रहने के लिए कहा तो बेशरम की तरह बोरिया बिस्तर लेकर आ जाओगी क्या यह क्या है तुम्हें नहीं पता तुझे मैं इसी वक्त घर से निकाल दूँगा अचैनल आपको अच्छी लगातिया लेकर दिए बताईए मैं कहा रहो हूं और क्या हैं क्यूं सपने में मेरी क्लास लेंगे क्या है मैं यहां वहाँ कई सूझाओंगा मैं भी देखता हूं कितने दिन वो लड़की रहती गर में शरीर बढ़ गया है लेकिन दिमाग नहीं बढ़ जो समझना है समझ लीजिए क्या कह रहते अंकल और क्या कहेंगे का की पसंद ना हो तो उपर शत में ले जाकर छोड़ दो लेकिन तुम लड़की हो इसलिए मैं नीचे जा रहा हूं तीक है अच्छा नहीं बुरा भी नहीं म आधी रात को बारा बज़े आती है कौन आती है मुन्नी और शीला वो दोनों मेरे घर के सामने रहते थे और वो दोनों मुझसे बहुत प्यार करते थे आधी रात कोई क्यों आती है चुडेल तो आधी रात को आती है ना चुडेल जी हां चुडेल आएगी मर के साल हुआ है मैंने green signal नहीं दिया इसलिए चुड़ल बन गए आधी रात को बारा बजे वो आ जाएंगे हेमा हेमा मैं डर गया भाई वो भी डर जाएगी, एक जटके मैंने उम्खाली कर देगी मैं तुम्हारी मुन्ने शिलाओं पिछले साल तुम्हें मुझसे प्यार करके मुझे बतनाम कर दिया मैंने पता नहीं मजाग में कभी कसी लड़की को छेड़ा होगा तो तो अभी छेड़ना शूरू करो ना क्यों मैं मुझे नहीं उस लड़की भानू को वो तुम सभी बड़ी चुड़ेल है ए ए उस लड़की को चुड़ेल कहा तो चांक से माट डालू तो चल्दी से भानू से लिपड़ जाए उस भूतनी से क्यों प्यार करवा रही है मेरी मां और कोई आइटम नहीं है क्या अ मेरी बजार डाली है सुनो चिंटू वो लिंकिंग रोड पे ज्वेलेरी शॉप है ना कहा है बेटा वो अपना फ्लाइवर बड़ीज है ना उसके सामनी तो है तुझे पता है तो हम लोगों को शाम को ले जाएगा अम्मा मेरी अम्मा सरदर्थ हो रहा है अरे शालू की सग सबुझार मेरे जनुनि फिरेफर जरूरी काम इसके सब्सक्राइव को some काम नहीं तुब VN इतनी बच्षै नहीं काम बताये बावन्मा metゲka चौड़ाऊ कब से कम एक काम तो होगा वापस लेकर भी आना है ना पिता इसकी लिए कोई अरजी लिखना होगा अरे बावा आते समय आमूल आइस तिम खिलाते वे ले आऊं क्या मैं नहीं जाओंगा चाहिए तो आप जाहिए हाथ हटा मेरा रूम छिनकर मुझे वाचमन बना दिया तुन पेट्रोल के लिए पैसे दे दो बहुत पहले दे चुका हूँ मेरे पिता कंजूसनी मुखी चूसर चलिए मैडम कॉलज चलते हैं आईए आती हूं और वैसे तुम इतना पढ़ली कर किसका भला करना चाहती हो बताओ बताओ अच्छे से पढ़कर डॉक्टर बना चाहती अच्छे ये बताओ रात को मुनमी शिला आई थी क्या अब इस समय उसका नाम लेना जरूरी है क्या तुम ही ने तो कहा था कि हर रात को आ दिये कल रात को भी आई थी क्या वो आई थी थोड़ी दिर बात की एक लाफा मारा तो भाग गई बिचार तो उसने कुछ नहीं कहा अ हां बहुत अकेली हो गई है तुझे याद कर रह थी क्या मैं सीरियसली पूछ रही हूँ तुम दोनों लवर्गार की बाते की होगी ना प्यार की बाते होती होटी रहती है अरे तुम दोनों सजधच के कहा जा रहे हो ये तुझे कहा हमिली रास्ते में या बार में फाल वाजुब पी क्या लगती है धंकी दे रही है अबे तु अड़े में चल मैं आता हूं समाल क्यार शराब में चकना आना मिला तो तुझे चक जाएगी चल मैं आ रहा हूं कैसे घटिया लोगों को साथ में रखते हो तुम अल्रेडी मैं उनसे बेटर लगता हूं इसलिए शोरूम के सारे चीज़े बाहर रखें कोई एक चीज़ कर जाएगे अरे चुप रहो बेटा यह ज़रा पहन के देखो पसंद नहीं है मा अच्छा तो यह देखो इससे देखो यह कैसे लगा यह भी पसंद नहीं है मा तो और क्या चाहिए बेटी आपके बहु को हमारी कोई भी सेलेक्शन पसंद नहीं आप खुद ही देख लिए चालू को क्या पसंद ने मेरे जीजा जी अच्छी तरह पता है मैं और तो की पसंद क्या जानू अच्छा बिना पता चला ही ट्राफिक प्लिस की तरह पीछे सा सिगनल दिखा रहा है वह तो क्यों के जीए जीजा जीए बैन को अभी आप इस इशारव पर नाचा रहे है असना बंद करिए जल्दी काम करना है बाभी आप जाकर उसे डाइमंड रिंग को सिलेट करो हम वहां सिलेट करते ही आ जाएंगे जल्दी करो जल्दी I'm sorry Yes मैडम लेटेस डाइमंड रिंग दिखाएए वन मिनिट मैं लेकर आता हूँ अच्छा लगा ना अभी तक देखी नहीं रिंग नहीं टच उसने तुम्हें धक्का दिया बहुत अच्छा लगा ना अंजान मत बनो सच्छाई बताओ पर लड़की को मैं नहीं जानती जानती नहीं तो धक्का मारने वाले को थपड क्यों नहीं मारा पसंद आया क्या उसने तो गलती से गलती उसकी नहीं तोने जान बूच कर धक्का मारा है आप एती बाते क्यों करते हैं कि अगर मैं नहीं देखता तो कितना अच्छा होता सोच कर मन ही मन मुझे गालियां दे रही हो ना अब यह क्या कह रहे हैं उसने तुम्हें धक्का मारा तो कुछ ने कहा और मेरी बाते तुम्हें फील हो रही है ना मा इधरी देख रही है ना उटंकी बंद करके आसो कुछ कर आ जाओ कि अभे क版 कर लोक्र्राइख काहानी अभी बताता हूं ऐसी ने यह कहानी किसने सुनाई यह भी कहानी है चोटे दादे जप क्यों रख भी संव्जा मैं कि दादेजी और आप में समझा था पर आपमें हम में भी रनेरेशन गाप था आपको कहानी मैं सुनाता हूं सुनो बेटा एक टारक रात थी काला अंधिरा था कुछ भी नहीं दिख रहा था क्यों लाइट डालना चेके था लगाया था बल पूट के या वो संधेरे में से सपहत साड़ी में एक भूतनी श्षिंचर गई और नस्तीका गई रोगुम रहा था इसका बूतनी का शुरुबात ही इतनी भ बच्चा तुम लोग कांटिन्यू करो और उसके बाद मुद्नी मेरे पास इतने सारे अश्ट्र है कि मुन्नी शिला तो क्या दादी भी आजाए उनकी तो कुछ नहीं बिगार सकती कॉनवे लाइट्स आफ एक्षिन अरे चिंटू कॉने मैं हुँ तेरी मुन्नी शिला तो अरे बेटा क्या हुआ मुन्नी थी यहां कई गुम होगी आज कल भूत कहा होते हैं तो पागल हो गया है कोई बुरा सपना देखा होगा तुने शैतान के सपने में भूत कहां से आ गया तेरी जात का बैदा मारू थंडा पानी पी और जाके सोजा बिटा बड़े बबाबा प्रॉल्लम सॉल्व हो गया आप जाके सोजाईए मैं भी सोजाऊंगा मेरी जान मुन्नी क्या है आज मैं महान गुरुजी से मिलका आया हूँ तेरी मनो कामना पुरा करने आया हूँ बिना अर्मान के कोई भी लड़की कुवारी मर जाती है तो यहां दे ऐसे ही वो सफेज साधी पेन कर बटकती है इसलिए किसलिए वह अर्मान थुड़ा सा पूरा हो जाएगा तो तेरी आतमा जाकर परमात्मा से मिल जाएगी मैं पूरा मूट बना गया हूँ चलो काफिश से मुन्नी मुझसे बचकर कहां जाओगी इस चिंटु को क्या समझती है एक आख वाला राक्षस अब मुझसत में कौन ब प्यार कर्थे हूँ! प्यार कर्थे हूँ! प्यार कर्थे हूँ! हालो? प्यार करते हैं यह क्या कर रही हो भावे? कल घर में सगाई होने वाले सभी लोग खुश है और तुम ये क्या कर रही हो मेरी वज़े से घर की बदनामी होगी भावी ऐसी कौन सी बात है बताओ न सगाई की कपड़े खरिजने शॉबिंग सेंटर गई थी रेसिंड रूम में कपड़े बदल रही थी अगर मैंने उसकी बात नहीं मानी तो मेरे अश्ली फोटो इंटरनेट बर डालेगा तेरे भावी को कॉपी भेजेगा ऐसे कहता है इसलिए तुम मर जाओगी क्या इसमें तुम्हारी क्या गलती है भावी को बताना चाहिए था अपने भाईया को तुम नहीं जानते हो शादी के बाद हम दोनों के बीच में कोई भी राज नहों ये सोचकर कॉलेज की सब बाते मैंने उन्हें बता दे थी उस दिन से हर दिन मुझे टॉर्चर कर रहे हैं अब ये बात पता चली तो सारी गलती मेरी बताएंगे उनको बताने से अच्छा है मैं अपनी जान दे दूँ क्या भावी अपने बच्छा को मेरी तरह आनात बना दना चाहती हो फिर कभी ऐसा नहीं करना तूम सब कुछ भोल जाओ मैं उससे देख लो हुआ है तुम्हारा बॉस कहा है उपर है सर आपको हुआ है और अधक कपड़े बदलती हैं तो सिक्रेट कैमरे से शूट करता है हरामी कुछते साले अपनी मा की सीडी बना के उसको भी ब्लैक मिल्क करता है क्या दे कुछते है हुआ है हुआ है हुआ है जल्दी से बता है जल्दिक तविल रहा हुता है बता लिकाल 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 येस लिटी को मैं तोड़ रहा हूँ मेरी फैमिली का नाम बदनाम हो जाएगा इसलिए पुलिस किस नहीं कर रहा हूँ आगे से ऐसी गंदी हरकत किया ना तो आख लिकाल कर हाथ में दे दूँगा नबुसक जिल्दा किस हराम के बिल्ले ने मारा नमस्कार नोश्कार आये आये श्रीमान दूले वालों को ठीक समय पर आने के लिए कहा है ना उन्हें लाने के लिए चिंटू गया है ना नमस्ता अंकल जी तुम बुरुशोत्तम के बेटे हो ना हाँ ये उनकी फुश्टनसी भी है हाँ सबका मैं ही करता हूं उपर नीचे आगे पीछे आजू बाजू हड़ी पसली सब कुछ रिपैर करना सबका मैं ही करता हूं मतलब अपने दिल के राजा हो अरे अंकेश भी बहुत मसा किया है आये बैठी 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 वे एंकेशमेंट मेरी है मेरा भी टाइम आने वाला है क्यों तुझे अभी तर कोई सिगनल नहीं मिला क्या मिला तो है बस सिगनल मिलती अपनी गाड़ी भी पड़री पर चल पड़ेगी श्रीमान हमारी सारी तयारी हो चुकी है लडके वाले आ जाए तो सघाई शुरू करें लगता है लड़के वाले आ गया है छलो स्वागद कर तयारी करो यह लोक यहां कि महार? शुटी रुक जॉए प्लीज प्लीज आप लोक अंदर कि जा रहे है रुकिए अधर रहे वह चिंटु गा डूड़ा उसे हैं कि अधार वह देखो आई यह पदरी है हाँ अधर याँ अधर यह तुने क्या कर दिया चले जाए यह से तू कौन में कॉप आएट हाँ हाँ अंगल जी अंगल जी आप क्या है अरो जाओ जाओ हमारे अच्छी खादर दारी हुई जै चलिए देखी हमारे मुझे कुछ नहीं सुना चलो अब यहां से मैंने कहा न चलो चले जाओ यहां से जाओ अब घर में होने लगी निकल जाओ यहां से वह गलत था पापा इसलिए मारा क्या गलत किया उसने गलत किया तो ही तुने मारा न उसे क्या गलत किया उसने बताओ यह क्या बताएगा भाईया इसे जनम देकर मेंने गलती की है पापा चुप कर मुझे पापा मत बोल भगवान सवान मेरे भाईया के गिरेबान पर बाजार का गुंड़ा हाथ डालता है हाँ उसी वक्त किस घर की इसत मिच्च में मिल गई निकल जा उरुषा तम नहीं भईया इसकी तरफदारी मत करो आज इसकी वज़े से इतना अपमान हुआ आपके आगे हाथ जोडता हूं मुझे रोकना मत है सुना नहीं निकल जा यहां से निकल जा निकल जा यहां से अभी तक तो तेरी माँ नहीं थी आज से तेरे बाप भी मर गया निकल जा ना जाने क्या पाप किया तो तुझ जैसे अवलाद को पैदा किया निकल यहां से निकल जा अरे लोको लोको यह लो अरे जाजा यह खटारा गाड़ी मैं रिपेर करूँगा है सलाम वालेकुम छोटू बाइब नवस्ता साब रेडी है पत्नी ने उत्किश से देखवाल नहीं की क्या पत्नी की नहीं छोटू का जोटू और भाणों के घृटू को बाद में पुलिस ने मेरा एड्रेसं जूढकर घर पर लाकर छोड़ दी इस पसऺ बताऊंगा पुलीज इसी कार को रेकर आय ती ना कर्वार्क्त मेरे पतनी को छोड़े बिना, मेरे कार को छोड़े बिना, मैं ऐसे पैसे छोड़े जा रहा हूँ टेंसर मत लिजा सर, सबकी अपनी अपनी टेंसर होती है, ए नारियल आरे बप्पू आई, इस नारियल से कोई फायदा नी, जानने दो ना भाई बखबास बनकर, निनान मेरे आउट हो जाओंगा सोचकर, सेंचूरी मारे बिना सचीन छोड़ेगा क्या, मैं भी सचीन जैसा हूँ, अब देखना अचाका जाए, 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 जाए वाज, कमान, लाडी को कवर कर दो, अब देख, हाँ, हाँ अचाका जाए, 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 ही, डाल सेकना देखा तुने, ना ये पूटणे से कैसी आवाज आई, अरे तु नहीं सम्झेगा अरे चिंटु, जो कुछ युवाद से भूल जा, यार भूलना असान नहीं है या, तेरे पिता ने कभी तुझे घज से बहार निकाला है, मैं भी तिरी तरह रिष्टों की एहमेद नहीं जानता हूं, उनसे चुदा हुआ तो पता चला, दर्द क्या है, कीमत क्या है भावी और भानु आ रहे हैं आईए भावी, इस चुडल को लगे कहा घुम रही हो, डरा देगी मुझे माफ कर दो, मेरी वज़े से हुआ न मुझे क्या तकलीफ, पापा ज़रा सा नाराज हो गया है, घर से निकाल दे इतनी सी बात है, और क्या तुम्हें सब कुछ आसान लगता है, मेरी खातिर तुम क्यों तकलीफ उठाओगे तुम्हारे भाईया को मैं सब कुछ बता दूगी भावी, बताओगी तो क्या होगा पता है, भाईया का शक और जादा बढ़ जाएगा और कहीं बड़े पापा को पता चला तो भाईया को खर से निकाल देंगा, लोगों में बद्नामी होगा, तब तुम्हें ही नहीं, बड़े पापा को भी सर चुगाना पड़ाएगा आप दुनों के अलग होने से मेरा अलग हो जाना बहतर है मेरा सगा भाईय भी होता तो मेरे लिए इतना नह करता, तुम्हें किन शब्दों में शुक्रिया कहूं समझ नहीं हा रहा है तुम्हें एक बाद पता नहीं, मेरे बगएर मेरे पापा रह सकते, लेकिन मेरे बड़े पापा नहीं कले मुझे बुला लेंगा और मैं आ जाओंगा ए मुन्निशिला मेरे भावी का ख्याल रखना जाओ भावी मेरी फिक्र मत करना जाओ भावी कि अधिया अधिया आप एक बार इन डोकुमेंट्स को देख लिजे अप प्रूबल के लिए भीजना है बाद में देख लूँगा पुरू पहले तुम जाकर चिंटु को घर ले आओ अनात की तरह वह बाहर क्यों रहेगा पहने दो भाईया तकलीफ होगी तब जाके उसे जिन्दगी करस्तियत मालूम बढ़ेगी उसके बगेर तो घर सुनासा हो गया अरे चोटी उस्ताज तेरी बात यह लगे लोगों की मदद करने में तेरे बात बिल्गेट का नंबर आता है बिल्गेट उसकी दुकान कहा है मारू क्या उसका दारू कर ठेका नहीं है वह एरोपलें का मालिक है उसने सारी जाधा दान कर दी ऐसा पेपर में आया था बाई म मजा कुड़ाओ यार तुम दूनों मजा कुड़ाओ मुझे गुस्ता नहीं आता है आग यहां से गयरे चाहिए बस बस रुखो अरे बबरे वो इसी तरफ आ रही है कियो हमारे पिरे सोसे तकलिप है क्या यह यार आएक तो पूरा पी जाएगी यह भी पीती है क्या एक बार पूरा कोड़र एक गुण पर पी गई था आता है बब बोतल चिपा देता हूं अरे यार बोतल में तो पानी है जारू ग्लास म यहां क्यों बैट गई बैठी तो ठीक है अपना कोटा कहीं गटक ना जाए हम बाहर चलते हैं बोरो के खुद बखुद चली जाए अगर भज़िया खा गई तो आरो बज़िया वही काफी है अच्छा तो चलो ओके अभी आते हैं बाइ चकना तीका लग गया अच्छा बापरे बॉटल का पानी नहीं पिऊंगी अच्छा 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 बापरे उधर देखो तेरह थाषरा पिये जा रही है यह कैसी प्योडी है यां कोई शराब पीने कबाद चकना खाता है कि चकना खाकर शराब पीए ज़िए च्छी च्छी क्यों यार क्या हुआ अरे यह जान के कर रही है अन जाने में कर रही मुझे कुछ पता नहीं यह लड़की फिर से पी रही है यार उसने फिर से पी लिया वो फो यह बाद उससे जागे पूछ या पापा को लस्तरी के बादें बताऊंगी उन्होंने इसका सदेरेक लिया अपनी सवागराथ बीच में शादे की बात बुल गे क्या वो भूली नहीं यार चली हो गई है हाँ तुझे निशा हो गया चल तरह निशा उतारता हूं चल आज़ा हाँ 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 नमस्ते सर नमस्ते को छड़ो जाके मेरे भांजे को देखो तुम करि ai मैं कप तक ठीक हो जाऊंगा टीट थीक होने के लिए एक फ़ता लगेगा गरदर ठीक होने के लिए तीन हफ्टे लगेगे टगम तो डेल कितने दिल लगेंगे बता यह अव्टें लग सकते हैं करोगे मैं नहीं मारूंगा उस चिंट्यू को मार दूंगा मैं रुको बेटा उसका परिवारा लेड़ी तुमारी वजह से अध्मरा हो गया 20 सालों से जो का मुझसे नहीं हुआ तूने कर दिखाया वोजगर से एक आदमी बहरिया जाने से मुझे सुकून मिलना हुआ यह कैसा शोर है कौन है वो लोग ग्रहक है जिन्हें हमने फ्लैक बेचा फ्लैक के ग्रहक इनकी तुम आप रुकियों मैं देखता हूं वो घर पर नहीं है आप लोग दस मिनट पहले आते तो मिल जाते आप तो बुरा होगा और क्या बुरा होना है वाई एक का हाट टूटा है अंदर वाले का पाय टूटा है इनको मारना कुत्ते को मारना बराबर है जाओना वाई तुमारे पैसे अब भीक नहीं ले रहा है लैंड वैलू के इसाफ सो दे रहे है का आए लैंड वैलियू उनके साट से तुछके तो तुमारे साट मैं गरता है यह अंदर चुपा हुआ है और तुम कहतो कि नहीं है ज्यादा बोला दो तरीस दबान खेच लूगा पहले हात नीचे करो हम तुम्हें एक हपते का टाइम देते हैं मरा पैसा नहीं मिला तो वरना आसेमली में हल्ला कर देंगे मीडिया के सामें तुमारी कंपनी भी बंद कर दें वो पूर्शोतम इसी मार्केट में है तुम चाप उसे माड़ा अरे सुन यार हाँ अब चेन गिर्वी रखके दारूपी ना जरूरी है क्या चोटू उस्ताथ बहुत दिनों से पीछे पड़े हुए थे के तेरे घर में कोई कुछ नहीं कहेगा मुझे क्यों डाटेंगे च अब आटी बात में देता हूं पहले हिने देता हूं चीर्स हुआ है हुआ है अब यार वो देख अरे अरे तो ढोकने जा रहा ता ना वापस क्यों आया वाँ देख पापा खड़े हैं एक बर इसे पिटा था तो घर से बाहर निकल दिया दुबारा देख लिया तो अगर देखेंगे तब ना रिंदे की फर घर नहीं आना देंगे मेर के हीरो के कारण वो विलेन बच गया चल आजा चलरर अब चलरर अच्छा, आज़ा पापा, यह आप को मानने के लिए आयता है बदबास बद कर, मुझे क्यों मारने आएगा मैं तेरी तरह गुटा हूँ क्या तुटित हमारे घर में यही आज़ा न अरे, तू कभी नहीं बत लेगा मेरी बात तो सुने बापा छे, अपनी शकल मुझे बत लिखा बापा बापा, मेरी बात सुने पापा मेरी बात सुने पापा चाँ कलुआ, और सुतमवा खतम कर दिया न तो क्या खतम करेगा साले अगर मेरे पापा की बाल को भी हाथ लगाया तेरे बोटिया करके खुप्तों को फिला दूँगा सब को काट के रख दूँगा मेरे होते हुए मेरे परिवार का कोई कुछ भी नहीं उखाड सकता है नामट साले अरे अरे चिंटो अंधेरे में क्यों बैठे हुआ क्या हुआ पुरु सुतम सोचा था वो घर से दूर रहेगा तो बदल जाएगा लगता है वो इस जनम में नहीं बदलेगा वो जरूर बदलेगा मुझे उस पर विश्वास नहीं है उसके इन हरकतों से मैं किसी को मुद दिखाने लाइक नहीं हुए ऐसे बदनामी से तो अच्छा है कि मैं अपनी जान दे दूँए सर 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 आपके तब ये तो ठीक है ना ऐसी बात नहीं है तुम लोग क्या सटल करोगे कहीं चोरी करोगे या घरगे कांचात लागा कर दोगे चला क्या है ये सब कौन है ये लोग सर हम क्रिकेट बुकीज हैं इन दोनोंने 2020 क्रिकेट मैच में दस लाग रुबएगा सट्टा खेल करके हार गए हम अपने पैसे मांग रहे तो ये हमें इदा उदर घुमा नहीं है परिशान कर दिया ये क्या किया तुम दोनोंने हमको पता है कि पैसे कैसे वसूल किये जाते हैं हम लोग आपके ऑफिस तक आ गए हैं इसलिए हम आपको चेताँजी देने आए हुए हैं सर प्लीज प्लीज सुभाश चंदर जी सर इन लोगों को पैसा दे दीजिए ठीक है सर चलता हूं सर क्या है ये क्यों किया ये सब मेहनत से कमाया हुआ पैसा काफी नहीं था जो गलत काम करने लगे हम पर हमारे कंपनी बर बहुत विश्वास करते हैं लोग इस बद्लामी का लोगों को पता चलेगा तो तुम आरे बाबा जीब आएंगे वैसे तुम्हें कम एक किस चीज की है हर जरुरत तो पूरा करी रहा हो तुम क्या जरुरत पूरा करोगे ये मेरे पापा की जायदाद है तुम अपना पैसा नहीं दे रहे हो ना हमारा पैसा हम कुछ भी करेंगे हमें रोकने वाले तुम कौन होते हो मेरे बच्चों के लिए खिलोने खरिदने हो मेरी पत्नी के लिए साली खरिदनी हो तो आप से पैसे मागने पड़ते हैं तुम ऐसी जिन्दगी पर तेरी पत्नी के मर जाने के बाद तुझे और तेरे बैटे को घर में पना दी मेरे पाज़िए हुआ हुआ है सब्सक्राइब एफ जाएब टॉच्टर फस्ट अटाख में सिर्यआ होना It's a very rare case. क्या उसने कोई शौकिंग गिर सुना है? आइसा कुछ सुना नहीं, डॉक्टर. अपने पेटे के बारे में चिंता करते रहता था. उसके बारे में सोच सोच कर हूं, इसकी हालत हो गई होगी. He is very critical, Mr. Ramakishan. चाहे जितना भी पैसा लगे, किसी भी तरह मेरे भाई को बचा लो, डॉक्टर. We are trying our level best, sir. Don't worry. ऐसी बदना में से तो अच्छा है की, मैं अपनी जान ने दुखिया. जिन्दा है या मर क्या यही देखने के लिए आये हो, ना? बड़े पापा. तेरे जेब में तो पैसा रख पाया लेकिन, तेरे दिल में प्यार नहीं रख पाया, बेटा. तुझे देखकर उसकी अधूरित जान भी चली जाएगी. हो सकता है तुझे बाप की जरूरत नहों. लेकिन मुझे भाई की जरूरत है. जरूरत है. लेकिन मुझे जरूरत है. क्यों चिंटू, यहां क्यों बैठे हो? मेरे वज़े से यह सब हुआ है. आपको कुछ नहीं होगा, पिताजी. हिम्मत रखिए. सब ठीक हो जाएगा. ठीक होकर किसका भला, गुरू बैटी? अपने एकलोत है, बैटे को तो सही रहा दिखा नहीं सका. चिंटू को बुरा मत समझे है, पिताजी. ऐसे बैटे को पाने के लिए आपने बहुत अच्छा करम किया होगा. वो ना होते तो, आज मैं आपकी सामें जिन्दा नहीं होती. तुम क्या कह रहे हो, बैटी? सगाई के दिन, उन्होंने जो जगडा किया था, मेरी हिसर बचाने के लिए. मैं शालू की सगाई के लिए कपड़े खरेदने गई थी तब ही. उसकी गलती ना होते हुए भी आपने उसे डाटा मारा, चिन्टु सर जुका के घर से निकल गया. सिर्फ मुझे बचाने के लिए पिता जी, आपको चिन्टु पर गर्भ होना चाहिए, ना किश अर मिन्दा. मैं अभी उसे देखना चाहता हूं, बैटी. चिन्टु, तुम्हारे पापा तुम्ही मिलना चाहते हैं. सच कह रही हूं. तुम्हे तुरन बुला रहे हैं, चल्दी जाओ. पापा. बैटो. मुझे माफ कर दो, बिटा. यह आप क्या कह रहे हैं, पापा? तुम्हारे बारे में सच्चाई जाने तक, मैं जिन्दा. आपको कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा. अब मुझे कुछ चिंता नहीं है, बैटा. मैं अपने बेटे का चेरा देखते हुए आखे बन कर लूँगा. ऐसा मत कहीं, पापा. इतने दिन तुम्हे समझ नहीं पाया, बैटा. पापा, बैदे ब seeking बाप की हिफशत, करना उनल्यारा के लिए पैसा कमाना चाते है. मैं करना चेर दो, बैड़े बापा की इफाज़त करा लोगत्या करो। दोक्तर! साहब अपना चिंटु बेटा आपके अलावा उस्पैस दुनिया में कोई नहीं है वो सारे रुष्टे मेरे भाई के साथ राख नुगी अब वह नहीं रहा तो मुझे किसी की सर्मत नहीं है स्वामी ओपन करो आप जब भी मंदीर आते हैं परसाद देने के अलावा आरतिक थाली में चवनी भी नहीं डालते फिरास दसलाव क्यों डाले पचासलाव खर्च करके भी हम पूर सुक्तम को मार नहीं सके हथ्यार नहीं खोन नहीं केस नहीं पैसा खर्च भी नहीं चुटकी में जान ले लिया इसका आज ही फचला कर लिया भगवान ही हमरा पार्टनर है आपकी खुशी को देखकर लगता है कि भगवान के सर पर भी सोने का मुख़ चल जाएगा मुख़ उटा तो का उसका पूरा परिवार बरबाद हो जाएगा तो सोने का मंदिर बनाऊंगा उसका भाई तो मर चुका है तो रां कितनवा को और दिन एक प्राबलम दे के तरपाऊंगा हहहह हहह ए छोटो भाई क्या छोटो भाई मोहले का गुंड़ा हूं क्या ऐसे बुलाती है पर यहां आई क्यो है क्या वाद है घर से भागाई हो क्या तुम पागल हो गया क्या इसके अच्छे बुरे का ख्याल मुझे ही रखना पड़ेगा ना ये सामान उपर रख दो मेरे गैरेज को धमशाला समझ रखा है क्या जिसे देखो मूँ उठाया जा रहा है को मैं परांद Muztak step is, हुआ है क्या आफ पापा को अपने प्यार के बारे में बताने से पहले वो मेरा रिष्टा कहीं और देखने लग देखने लगते लेकिन मैं तो बहाने बनाने में एक्सपर्ट हूँ न और पढ़ाई करनी हो ये कह यह फिरिया ही यह यहां नहीं रहेगी तिरा recommendation नहीं चलेगा पहले से problem से मैं कोई problem नहीं हूँ तुम अपने कमरे में सोजाना मैं बाजू में सोजाऊंगी उतने कमरे नहीं है यह राजमेल नहीं है सर्फ एक कमरा है वही तो कह रही हूँ, तुम अपने कमरे में सो जाना, मैं तुम्हारे बाज़ों में सो जाऊंगी बस नीचे बहुत मच्छा रहे, मेरी बात तुझे समझ में नहीं आती है, चल जाए यहां से, चल किसक अकेली ही है, लगता है गाउं से आई है, चलो पूछते हैं क्या, चलना यार, अपरी लेते हैं चलना यार, चलना यार, पूछते हैं कर दी, आईटम है यार, देखता नहीं है क्या, रेट की बात पहले कर ले, बाद में जमिलाने चाहिए, कितना है, रेट कितना है बता दो, वो मुझे पता नहीं, ऊपर मेरा आदमी है, उससे जाके पूछना ऊपर अरेट करने वाला है कौन है भाई? कौन हो तुम लोग इतनी रात के या कैसे? बाहर जो खड़ी है उसका रेट कितना पुछने आयते क्यों? पसंद आया क्या तुझे? बहुत पसंद आया क्या? सूपर है सर, चल्दीश रेट बताइए, हम रूप नहीं पार रहे है इतनी पसंद आ गई क्या? तो पंदला हजार लेदो फिप्टीन थाउजन? फिप्टीन थाउजन बहुत जादा लग रहा है क्या? अच्छी कंपनी की है, बहुत कंफटेबल रहा हैगा सीट देखा है ना? बहुत अच्छी है, पंदला हजार बहुत जादा है पाच हजार मेर जिस कीजिए न क्या पाइट थाउजन? बाजू के गयरे में ब्लैक खड़िया उसे लेजा अच्छा जानत जी ब्लैक को छोड़िया वाइट को ही वोकी कर दीजाएगा तो पंदला हजार देखके लेजाएगा ज्यादा चली भी नहीं है, पुलीस भी नहीं पकड़ेगी नहीं पकड़ेगी याँ, सारे पेपर्स किलिए रहना पेपर्स? आयात, रसी पूप, इंशुरेंस पेपर्स, सब किलिए रहा बता रहा हूँ न जयाब किसके बारे मात कर रहे है? वह बहर जो लड़की खड़ी उसके बारे में न बहर कौँसे लड़की है? इतनी देर से उस लड़की के बारे मात के रहे थे तुम लोग उस गाली का ओनर मैं ने हूं भाई अंदर सोया है रुगो बुलाता हूं ए तेरी गाली का ग्राक आया है भानू के लिए तीन ग्राक आया है अरे सर रेट तो बताइए ना अरे जाकर अपनी आयटम से पुछना ये रेट बेट का क्या चकर है तो क्या करती तुमने तो कमरे में आने नहीं दिया आने आने दिया अब भी कमरे में नहीं आने दिया ना तो जो भी आएगा उसका साथ चली जाओंगी ओओ तो आफद की पुडिया कहा से आ गई? रेलवे स्टेशन में ठीक है अंदर चलो सर उर्शतम जी ने हमारे कंपनी में इंसुरिंस किया था पेपर देखे सिगनीचे कीजिए मेरे साइन किसलिये? नॉमिनी आप ही है सर उनकी डेथ सेटिफिकेट बाकी की डॉकुमेंट से करेडी है तो कर ला कर ली जाओगा अथो सर नमस्ते राम किसंजी आपके घर क्यों आया सोच रहे हुए असुब हुए घर में सुबकार होने साब अच्छा होता है जाने अँजाने में हम्री वजह से आपकी बेटी की सगाई तूट गगे हम्रा एक लोता बेटा है नूँ आपको इतराज ना होतो हम्रा बेटा से आपकी बेटी के साधिक करवाएंगे शेतानी दिमाग चलाना तो कोई इस से सीखे हरामी कहीं का वो लोगता आपका रिस्ता तोड़ कर गए हैं मगर हम जोड़ने आए हैं घार आये महमान को बेजज़त करना हमारे रिवाज में नहीं है वो भाई तक पुरानी बाते भूले नहीं हैं आप तो समझा अपने पिता जी को हमारे पिता जी अभी चाजा जी के मोत के गम में डुबे हम उनसे बात करके माना लेंगा आप जिन्ता मत की देंकर यह तुम क्या कह रहे हो भाबी है है किसने इस गुंडे को अंदर आने दिया बाहर निकालो इसे अंकल जी मेरी बात तो सुनिये मैं कुछ सुना नहीं चाता चुप चाप चले जाओ उस दिन जो कुछ हुआ उसका करण मैं और मेरा गुस्सा मुझे मारी यह पिटी लेकिन मेरा गुस्सा मेरी बेहन पर मत निकाल लिए प्लीज जो भी हो मैं अपना फैसला नहीं बतल सकता तो बेटे के मर्जदी के बगएर उसकी शादी करेंगे मुझे अपने परिवार का मान सम्मान भी देखना है मान सम्मान तो हमारे भी है मान सम्मान की बाते तेरी जुबान से सुनकर मुझे हस्या रही है तप औरियों की तरह गिरेवान पर हाथ डालते हो मारिये सर रुक क्यों है आपका गुस्सा ठंडा होने तक मारिये आपका गिरवान पकड़ा तो आपको इतना घुस्सा आया, एक बजार का गुंड़ा, मेरे बड़े पाप पर हाथ डाला तो, मुझे पर इतना ही घुस्सा आया था सर, आप बड़े लोग है, सगाई तोड़ सकते हैं, लेकिन वो दुम आपस में प्यार करते हैं सर, द्यार कर पिर दूसरों के पैर पढ़ने वाला गुणना नहीं हो सकता, ये शादे तो अपने हाथों से करो बेटा, नहीं सर, जब तक मेरे बड़े पपा मुझे नहीं बलाते, आशिर बद दिने का नसीब मुझे नहीं हो, मैं रहू या ना रहू, मेरी बेहन के शादी धूमधाम से हो जरूर होगी, तुभारे हाथों से होगी क्या शालू, तुम भी ना छोटे बया से मिले बगयक जा रहे ही हूँ, कम से कम उससे एक बार तो मिल लेते हूँ इनके सामने कैसे आ सकते हैं, जाते ही फोन करते हैं, चलो एक्स्क्यूज मी मेडम, सम्बडी इस कॉलिंग यू चोरी, आप लेगा तुम जहाते हैं भार बार डिले भार अजए कि आपको केसे बता हूँ आपकी बेटी भानू हमारे चिंटू के साथ गों रही जब वो हमारे घर आई थी कि चिंटू ने से पहला अपने जाने फसा लिया था मानु जब से गाउं से आई है एक दिन भी इस घर में रहे अंकल सुना है कि चिंटू के किसी दोष्ट के गैरज में रहती है उस गुंडे के साथ अब हमारा कोई संब्ध नहीं है कल को कुछ हुआ तो हमें दोष्ट मत दीजिएगा आपकी बेटी को समझा भू जाकर अपने गाउं वापस ले जाईए ठीक है बेटा चाचा जी चिंटू ऐसा लड़का नहीं है चाचा जी उससे बदला लेने के लिए वो लोग आपको भड़का रहे हैं चिंटू बहुत अच्छा लड़का है मैं सब को जानता हूं बेटेक हमेशा आपके घर में रहती हूं कहकर मेरी बेटी मुझे जूट का करती थी लेकिन बहानूं के वहां पहुंचते ही जिंटू ने मुझे फोन कर दिया था आज कल बिना बताये बच्चे कर लेते हैं शादी करने के लिए मेरी बेटी उसके पास गई तो ले जाओ कहकर फोन किया तभी मैंने फैसला कर लिया वही मेरा दमाद होगा अग जिंटली आओ कहा तो मैंने कुछ और समझा था अगर जानता कि ये बात है तो मैंने ही आता चलता हूं बेटी हलो मैं कल्यानी बोल रही हूं पापा तुम्हारी और चिंटू की शादी के लिए मान गया है सचमें अगर तुम मेरे पास होती है तो मैं चोच से चुम लेती ये तारी चुम्मिया शादी के बाद चिंटू को देना वा गया तुझे जशन मना रहा हूं भाया मेरे साथ साथ मेरा भाई भी पागल हो गया इसलिए जशन मना रहा हूं एक पुरुशतम क्या मर गया भगवान ने हम पर दया कर दी ये सोचकर बहुत खुश हो गए थी उसकी मोच से हमें क्या मिला उसके घर में शादी का खाना हमारे घर में श्राद है उस दिन तुम्हें पूरे गाउं से पिटवाया था और आज प्लैट करीदेवे लोग तु सब्सक्राइब नमस्कार कोड का स्टे आड़र है इसलिए यह विवाजी जमीन है सर आनुनी तोर पर यहां पर कोई यी कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता पिटिशन में पेपर्स बहुत स्टॉंग है सर लैंड उनकी ही है ऐसा रजिस्टर में पता चल रहा है सर स्टे ओडर कैंसेल करने के लिए जितने भी रास्ते हो सब बताईए जन निवास कंस्ट्रक्शन किसी भी कीमत पर रुखना नहीं चाहिए हम भी कोट जा सकते हैं सर लेकिन वह कब किलियर होगा कितने साल लगेंगे पता नहीं सर अगर हम तब तक रुखते भी हैं तो फैसला हमारे हक नहीं होगा यह कंफर्म नहीं है मैं सब की गुलामी करके मिनिस्टर बना हूँ हर वक्त प्रजा सेवा करूंगा तो एलेक्शन में लगाया हूँ पैसा कब वसुल करूंगा पैसों के बगार कुछ नहीं होता है जाओ यहां से ऐसे लोगों से मेरी बढ़ जाती है अरे बिचारा मिनिस्टर है इसको भी खान इसके जरूरत नहीं मुझे कैंसिल करो नेक्स अरे फोन बज रहा है पूछ कितना देखा हूँ पूछी है हलो मैं हूँ यार तेरे मिनिस्टर का जीजा फोन उस गधे को देना की कैसा है आपकी जीजा जीजा जी पैसे आगया क्या ट्रक भर भर क्या आया आजा उसके साथ तुझे भियाग लगा तूँ यह क्या है कौन है यह कौन है रहे तू श्री कृष्ण परमात्मा तैल का जानते हो ना अब तू कहां जे टपक गया तूसका कैमरा मेंने क्या तेरे रिश्वत की कहानिया लड़कियों के साथ रंग रलिया शूट करके कैसेट बेर रखा है ए कर वहां तो आएगा तो खुलकर बताओंगा अरे काओ मेरे स्वामी यह लो मैं आ गया प्रभू किशन बगवान कहा हो तूम अवाज तो बासुरी तो बजाओ अवाज तूकर पैचल लूगा मैं मामा गंस मामा यहां देखो वाओ प्रभू कैसे हैं आप क्यों मामा सारे ब मीडिया वाले तो बारे पीछे पड़ते तब यह सारे लोग तहां थे मामा नाराज मत हो बांजे मेरे बारे मैं अच्छी तरह जानते हो अगर यह लड़के नहीं तुम्हें क्या तकलीफ मैंने में 20 दिन फॉरण में एंजय कर रहे हो ना ऐसा कुछ नहीं है पिर शर्मों क दुबाई में सिर्फ एक ही लाकी भी किया है रीसेंटली उमापति ने आर्के बेल्डर्स की वेंचर को रोकने के लिए चार करोर दिया था ना हजल कर लिया क्या उसने चार करोर के अवा उड़ाई क्या सभी लोग मुझे बंदर की तरह ना चाह रहे हैं भांजे और तुम यही है ना जासूसी कैमरा मैंने सब कुछ तेरे हिसाब से बता दिया ना और कुछ तो बाकी नहीं रह गया मेरे भांजे इसके बल्बूते पर तुमुझे और मेरी मरिश्टर की कुछ से हिलाना चाहता था स्थायाले बताता हूँ है खात में कर दो इसको कि अब कि अब कर दो अब को आया कि अब को ने ने देखता है अब को ने वचारणा को अब कुछ से लगता है हमें भी निकलना चाहिए चलो ऊई मामा अब कि इस लेना है तू पीछे से बार करता है तो मैं सामने से करता तेरी पूरी फिल्म को फिनिशिंग तच दू क्या है मेरे दोस्त मैंने बहुत अच्छे से क्लोज अप करके फोटो निकाली है अब बसीना चूट रहा है कि अब अरे तेरो बचना बहुत मुश्किल है शराफत से चुप चाप आरके बेल्डर्स की फाइल क्लियर करो नहीं तो मेरे दोस्त की फोटोग्राफी टीवी पर आजाएगी एक घंटे में तरी कुर्सी खाली हो जाएगी करा दूंगा बांजे अभी क्ले करा दूंगा एचर तेरा सर घुम रहा है का अरे घुमने क्ले सर तो होना चाहिए ना अब तुम्हारा काम नहीं हो सकता ए यह केस करने वाले बहुत कौन है अपने हाथ उड़ाओ सुनो तुम जाकर यह जूटा केस है कर अपना केस वापस लेलो अगर अंदर हो गए तो सरकारी महमान बनके रह जाना हाँ तो हमरा पईसा तुम कब दे रहे हो बाला जी के उंडे में डाल दिया समझो अरे तुम क्या जानो मेरी परिशानी मेरी पैंट कीली हो गई है से तेरी समाधी बना दूंगा मैं है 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 लेट लेट जैसा हूं मैं तेरा गला कप काट के रख दूंगा किसी को पता भी नहीं चलेगा और के विल्डर से तू टक्राना लेगा तुम लिया न आप क्यों कड़े हो तुम लोग उसमें से तुम्हारा भी कला मोजूद है जल् कि हमने सोचा था कि हमारा सपना कभी पूरा नहीं होगा आज उसाहे सपने सच हो गए आपका परिवार सुखी रही यह क्या तेरी आखों में आशू मैंने बड़े पापा के आखों में प्यांते है जब तेरे बड़े पापा तुझे घर बुला लेंगे उस दिन में बहुत कुछ होंगा मेरे यार करना अमारे लिए ठीक नहीं है मेरी बात मालो ना जूरे इस पंडी से मार खाऊंगा मैं जबाट पना होती कहीं का प्या है बाई इसमें फूल है रे पप्या फूल है इसको फोर दूँगा तो मैं कहीं और चला जाओंगा गुरुजी फोर दूँगा हाँ अजमान अमरीत घड़ी आने में थोड़ा समय बाकी है बाई नहीं बाई मेरी बात सुनो लिए पागल है च्या तु मैं क्या अब नहीं रहे थोड़ी दिरबाद फोर दो क्या गुरुजी अमरीत घड़ी आ गई है अभी फोर चाहे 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 अब फोरता हूं गुरुजी अब क्या हुआ यहां हो यह इस्ट साइड है उरभ के सामने फोर दो ओ ऐसा क्या यह क्या हो गया बहुत दूर जा रहे हो भाई क्या हुआ हालो हमारे यहां रहना ठीक नहीं है चलो बताता हूं सुनिये ऐसे समर्प वहां मन चाहिए प्लीज पीताजी वहां का मामा चीक नहीं है मत चाहिए पारे बच्चे भी घर पे नहीं है आपके साथ कोई आनों नहीं हो जाए मरने वाले मजदूर है सोचकर बाकी लोगों को तलबने के लिए छोड़ दू उन लोगों ने मेरी कंपनी के लिए बहुत महनत की है गुस्ते में मुझे मारना चाहे तो मारने दो है और कोई कारण नहीं है यहां कोई भुकम धोड़ी आता है जो बिल्डिंग गिर जाएगी इसमिलाट के रच से गिर गई है उस एरिया में तीन यार का वाओ हम दे रहे हैं उसे 607 में दे करके लोगों को बुद्धू बनाया अब देखें कितने लोगों की चांच चली गई अरके बिल्डर्स के लापरवाई से बॉली चड़ने वाले गरिब परिवार जनों को मेरी तरफ से साधर पढ़ना गजरे भीच्च छांच मेरे भागे लोगों की बादे मेरे बीच्छ फपर जेते लोगों का वाले देक्टि एलोगा तो षाघ रमे लेग्ड़ने मुद्धकिन प्र बनाया मारों किलाई से इसनों को फखें जिभागों को ψते मेरे पेने जिए जानी देने तो पर भरोसा किया इतने गंदी कोल्दी का मगार बना गर के दोगे मुझे विश्वास करो मैंने किसी को धोका नहीं दिया आपका पैसा कहीं निए जाएगा आप तेरी पैसे हुआ इसका कारण कोने मैं पता लग वाँगा वो सब इंक्वारी में पता चलेगा प्रिकॉशनेरी एक्शन के दहफ हम आपको अरेट कर रहे हैं अरो बाम इसके रखा था अरे शैतान तुमारे घर के जगरे घर में सुझा लो हम शरीवों के जान के पीछे क्यों पढ़े हो जपाते के अरो इसके पारो कि अग्याद के वज़े से गिर जाने वाले आर्के बिल्डर की जन्निवार्फ विवाद में एक नया खुलासा हुआ है जायदात भी हिस्सा ना मिलने और घर से बाहर निकाल दिये जाने की कारण उसने गुस्से में ये काम किया है ये क्या क्या बेटा बड़े पापा को बदनामी से बचाने का रास्ता नहीं था इसलिए बम मैंने रखा ये जूट का तुने जूट कहा क्या कह रहे हो पुलीस रिपोर्ट से पता चला है कि बम रखने के वज़े से बिल्डिंग गिरी अगर वो बम रखने वाला नहीं मिला तो तुम इस केस से बहां नहीं निकल सकते चिंटी बहुत खजब हो गया है उस ब्यारी बम वाले को चुपा कर रखा है न आपने उस चिंटू ने उसका पता लगा दिया है जिन्टुआ तो चेल में है ना बेल पे छूटकर बहुत समय हो चुका है भाई बात मान कर दो बिहारी बंवाले को कहीं और शिप्ट कर दो अगर उख पुलिस के हाथ दख गया ना तो सीधा आपको भी जेल जाना पड़ेगा खोजो उस बिहारी को वह यहीं है जीजाजी है अब अब उड्रे यहां से निकलना होगा वरना चिन्टु आ जाएगा आ गया हूँ अगर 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 तुम लोग कंफ्यूज हो रहे हो ना चलो आजाओ इस बात मान कर उस बिहारी बंवाले को कहीं और शिप्ट कर दो चिन्टु को पता चल गया है बहुत मुश्किल हो सकते हैं आपने चलो से अरे कहां जाओगे अब तो खेल चुरूओगा मेरी पैदाइश पप पर शेर की है शिकार नहीं बुलता कहीं भी भागों पीछा नहीं छोड़ूगा चाहे जितनी भी ताकत लगा ले इस बिहारी को आदालत ले जाकर रहूंगा इसके साथ तुझे भी अंदर कर दूँगा आजा तोड़ टालूँगा अब लेकर जाओ फोट में गवाई देने के लिए जोच सहाब जोच सहाब उराम की सनवा के बिल्डिंग में बॉम रखने वाला मैं ही हूं वो मापती ने रखने को कहा तो मैंने रख दिया साहब कहकर अराम से बोलो अरे बिल्ला भाई तुम तोड़ा रुखो तुम तो मैंने तुझ अरसने के चांस नहीं है बच्चु तो एक सीटी मार लूँ कैमरे में कोई राज है क्या सुपरमेन की तरह कैमरे पुली के उतरह है अरे तुम लोग की सारी कर्थितों के रिकॉर्ड में कर चुका हूं बहुत मस्पोटोजेनिक फेस से कमी ने का तेरे जैसे चवन नी छपका कर इतना दिमाग है तो मैं तो एडुकेटरेड हूं मेरा कितना दिमाग चलेगा सोच अरे बाबरे ये फिर से बार खाने के लिए आ रहा है पुर्शोत्तम जी के गुजर जाने के बाद ही में नवकली छोड़ देना चाहता था तुम दोनों मुझे क्या डिस्मिस करोगे मैं खुद नवली छोगने चला जाता हूं क्यों रे जदा चर भी आई ये क्या बिल्डिंग गिराने वालों की तरफदारी कर रहे हो कि पिरिश्वधियस ने जबान खीचकर हाथ में देदू का अगर चिंटू बाबा को कुछ का तो रुबास अंद्राजी मापकर भी के सब चिंटू बाबा के बारे में गलत कहा तो मरधास नहीं कर पाया बिल्डिंग गिर जाने के बाद पुलिस इन्हें अरेश्ट करेगी सोचकर भाग गये थिया लोग आपके हाथों में हकड़ी ना लगे इसलिए मैंने बॉम रखा ऐसा सबसे कहकर वो खुद अरेश्ट हो गया था कर दो कर दो कि चोटी में साहब की शादी चले गये हुए लोग वापस आनी को जैसे नहीं हुई सथ बेहन के खातिर उनके घर जाकर उनके पहर पकल कर शादी करवाई आपके भातीजे ने आपका सगा बेटा पत्नी पर शक करके उसे सता रहा था तो भाई की पत्नी के खातिर अपमान सहकर बेकसूर होते हुए भी सर जुका का चला गये अपना चिंटू बाबा आपको भगवान समझने वाला आपका छोटा भाई अपने बेटी की वजह से अपनी जान नहीं गवाई इनकी बत्तमीजी की बाते सुनकर दिल का धौरा पढ़ने से भगवान को प्यारे हुए नहीं पिता जी ये जूट बोल रहा है जी पापियों मुझे दोखा देना चाते हो अब मेरा सर फेकी बेटा है चिंटू पैट्रोल डालो अचिंटूआ तरह तरह तेरा गाव विजल कर राख हो जाएगा तो तेरे बड़े पापा भी तेरे पाप इसर दिल का दौरा पड़कर मर जाएगी अमरा भी साल का बदला इस साथ के इंदर ये ठंडा हो जाएगा हुआ है हुआ है हुआ है कि मेरे बेटे को जलाना चाहता है इतने दिनों तक वो मेरे लिए तकलीप साहता रहा अब मैं उसके लिए प्रिजान भी दे सकता हूं आजा कि अज़ाए इसके आख़ों के सामने इसके लाड़ने को जलाकर राक करतो कि अज़ाँ कि अज़ाँ कि अज़ाँ कि अपने दिनों तक मैं तुम्हें समझ नहीं पाया बिठा हमारी खाथिर अपनी जान दाओं पर लगा कर इतना कुछ किया तुने क्या देकर तेरा एसान चुकाऊंगा बिठा एसान कैसा बड़े पापनी का अज़िए का